microsoft excel को सीखने की आज की इस वीडियो में हम लोग Sheet Tab पर राइट क्लिक करने पर जो ऑप्शंस आते हैं, इन सभी ऑप्शंस में से insert option के बारे में सीखेंगे। आज हम सीखेंगे कि insert option का क्या use है और यहाँ पर क्लिक करके हम इस वर्कबुक के अंदर क्या-क्या इंसर्ट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब सीखना शुरू करते हैं। हर worksheet का एक नाम होता है जो कि हमें नीचे शो होता है, जिसे Sheet Tab कहते हैं। बाय डिफॉल्ट ये शीट वन रहता है। Sheet Tab क्या होती है और इन सभी ऑप्शंस का क्या use है, इसके बारे में हम पहले भी एक वीडियो में सीख चुके हैं। उस वीडियो का लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन में दे दूंगा, आप लोग उस वीडियो को भी जरूर देखें। लेकिन आने वाली वीडियोस में हम इन सभी ऑप्शंस के बारे में एक एक करके डिटेल में सीखने वाले हैं और इसीलिए आज की इस वीडियो में हम insert option के बारे में सीखेंगे जो कि पहले नंबर पे है। इस पे क्लिक करते ही स्क्रीन पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें कुछ ऑप्शंस शो हो रहे हैं जिन्हें हम इस वर्कबुक के अंदर इंसर्ट कर सकते हैं और ये सभी ऑप्शंस दो टैब्स में डिवाइड है। पहली है जनरल टैब और दूसरी है spreadsheet solutions tab. General tab के अंदर हमें ये चार ऑप्शन शो हो रहे हैं जिन्हें हम इस वर्कबुक के अंदर इंसर्ट कर सकते हैं, जैसे कि worksheet को, चार्ट को, MS Excel 4.0 मैक्रो को और MS Excel 5.0 डायलॉग को। और अगर हम स्प्रेडशीट सॉल्यूशंस टैब पे क्लिक करते हैं तो इसके अंदर हमें ये इनबिल्ट टेम्पलेट्स शो होती हैं जिन्हें हम इस वर्कबुक के अंदर इंसर्ट कर सकते हैं। अब अगर हम इस डायलॉग बॉक्स पे राइट हैंड साइड पे यहाँ पर देखें तो यहाँ पर हमें ये तीन बटन शो हो रहे हैं। पहला है लार्ज आइकन्स, दूसरा है लिस्ट और तीसरा है डिटेल। इन बटन्स का यूज करके हम लेफ्ट हैंड साइड पे जनरल टैब और स्प्रेडशीट सॉल्यूशंस टैब के अंदर जो ऑप्शंस शो हो रहे हैं इन आइकन्स के व्यू को चेंज कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट यहाँ पर लार्ज आइकन सेलेक्ट है जिससे कि ये आइकन्स बड़े-बड़े शो हो रहे हैं। लेकिन अगर हम इन आइकन्स को एज अ लिस्ट शो करना चाहते हैं तो यहाँ से हम लिस्ट ऑप्शन पे एक क्लिक करके इसे सिलेक्ट कर सकते हैं। और अगर हम डिटेल ऑप्शन पे क्लिक करके इसे सिलेक्ट करते हैं तो हम इन आइकन्स की डिटेल को भी शो कर सकते हैं। इन तीनों बटन्स के नीचे यहाँ पर हम इन सभी आइकन्स के प्रीव्यू को भी देख सकते हैं। यहाँ पर लिखा भी है कि select an icon to see a preview, लेकिन यहाँ पर हम सिर्फ उन्हीं आइकन्स के प्रीव्यू को देख पाएंगे जिनका प्रीव्यू अवेलेबल होगा। जैसे कि अगर हम स्प्रेडशीट सॉल्यूशंस टैब के अंदर किसी भी आइकन पे एक क्लिक करके इसे सिलेक्ट करते हैं तो राइट हैंड साइड पे यहाँ पर हमें सिलेक्टेड टेम्पलेट का प्रीव्यू शो हो जाता है। लेकिन अगर हम जनरल टैब के अंदर किसी भी आइकन पे क्लिक करके इसे सिलेक्ट करते हैं तो राइट हैंड साइड पे हमें इन आइकन्स का प्रीव्यू शो नहीं होगा क्योंकि इन आइकन्स का प्रीव्यू अवेलेबल नहीं है। अब हम इस वर्कबुक में कुछ इंसर्ट करके देखते हैं। हम जिस भी चीज को इंसर्ट करना चाहते हैं हमें उस पर एक क्लिक करके उसे सिलेक्ट कर लेना है और फिर नीचे ओके बटन पे एक क्लिक करना है, या फिर हम आइकन पे डबल क्लिक करके भी इंसर्ट कर सकते हैं।
हम जिस भी Sheet Tab पे राइट क्लिक करके insert option को ओपन करेंगे और इनमें से कुछ भी इंसर्ट करेंगे, वो उस Sheet Tab के लेफ्ट हैंड साइड में ही इंसर्ट होगा। जैसे कि अभी हमने शीट वन पे राइट क्लिक करके इस insert option को ओपन किया हुआ है, इसीलिए अभी हम जो भी इंसर्ट करेंगे वो शीट वन के लेफ्ट हैंड साइड में, मतलब कि शीट वन के पहले ही इंसर्ट होगा। सबसे पहले मैं यहाँ से worksheet को इंसर्ट करना चाहता हूँ, तो जैसे ही मैं worksheet के ऊपर डबल क्लिक करूंगा वैसे ही इस वर्कबुक के अंदर एक न्यू worksheet इंसर्ट हो जाएगी। ये देखिए, यहाँ पर सबसे पहले नंबर पे शीट टू के नाम से एक न्यू worksheet इंसर्ट हो गई है जो कि बिल्कुल ब्लैंक है। मैं फिर से शीट वन को ओपन कर लेता हूं। हमने इस शीट में एक टेबल को क्रिएट किया हुआ है और अब मैं इस वर्कबुक में चार्ट को इंसर्ट करना चाहता हूं जो कि इस टेबल को चार्ट की फॉर्म में रिप्रेजेंट करे। इसलिए मैं इस टेबल में से किसी भी सेल को क्लिक करके सिलेक्ट कर लेता हूं और फिर शीट वन पे राइट क्लिक करके insert option को ओपन कर लेता हूं। अब यहां से चार्ट को इंसर्ट करने के लिए चार्ट पे डबल क्लिक करके इसे इंसर्ट कर लेना है। क्लिक करते ही शीट वन के लेफ्ट हैंड साइड में चार्ट वन के नाम से न्यू शीट इंसर्ट हो जाएगी। और अगर आप लोग इस चार्ट को ध्यान से देखोगे तो यहां पर ये शीट वन में हमने जो टेबल क्रिएट किया था उसी टेबल को चार्ट की फॉर्म में शो कर रहा है। लेकिन अगर हम इस टेबल में से किसी सेल को सिलेक्ट ना करके किसी ब्लैंक सेल को सिलेक्ट करते और फिर insert option पे जाके चार्ट को इंसर्ट करते तो ये ब्लैंक चार्ट एरिया को ही इंसर्ट करता है। सेम इसी तरह से insert option पे जाकर डबल क्लिक करके हम MS Excel 4.0 macro को भी इस वर्कबुक में इंसर्ट कर सकते हैं और MS Excel 5.0 dialogue को भी इंसर्ट कर सकते हैं। लेकिन इनके बारे में हम आने वाली वीडियोस में जरूर सीखेंगे। मैक्रो के बारे में अभी आपको बस इतना समझना है कि कोई ऐसा टास्क जो कि हमें MS Excel में बार बार रिपीट करना पड़ता हो, उस काम को करने की स्पीड को बढ़ाने के लिए एक्सेल में हम मैक्रो को रिकॉर्ड कर सकते हैं और फिर अपनी नीड के अकॉर्डिंग उस मैक्रो को रन भी कर सकते हैं। अब हम फिर से किसी भी Sheet Tab पे राइट क्लिक करके insert option को ओपन कर लेते हैं। लेकिन इस डायलॉग बॉक्स के अंदर अब अगर हम स्प्रेडशीट सॉल्यूशंस टैब पे क्लिक करते हैं तो इसके अंदर हमें ये इनबिल्ट टेम्पलेट्स शो होती हैं, जैसे कि billing statement, blood pressure tracker, expense report, loan amortization, personal monthly budget, sales report और टाइम कार्ड। इनमें से हम किसी भी इनबिल्ट टेम्पलेट को इस वर्कबुक के अंदर इंसर्ट कर सकते हैं और फिर इन टेम्पलेट्स का यूज करके हम बड़ी आसानी से अपनी नीड के अकॉर्डिंग डाटा को क्रिएट कर सकते हैं।
हम जिस भी टाइप के डाटा को क्रिएट करना चाहते हैं, हमें उसी टाइप की टेम्पलेट को ओपन करना होता है। जैसे कि अगर मैं अपने मंथली बजट के डाटा को क्रिएट करना चाहता हूं तो यहां पर मैं पर्सनल मंथली बजट टेम्पलेट का यूज कर सकता हूं। जैसे ही मैं इस पर डबल क्लिक करूंगा, वैसे ही ये टेम्पलेट इस वर्कबुक के अंदर इंसर्ट हो जाएगी। जैसा कि आप लोग अभी स्क्रीन पर देख सकते हो कि इसमें पहले से ही मंथली बजट से रिलेटेड डाटा ऐड है। हमारे जो भी मंथली एक्सपेंसेस होते हैं, मतलब कि हर महीने जहां भी हमारे पैसे खर्च होते हैं, जैसे कि monthly room rent, bills, daily needs का सामान, ट्रांसपोर्टेशन, लोन्स या और जो भी हमारे मंथली खर्चे हो सकते हैं, वो सब यहाँ पर टेबल्स की फॉर्म में प्रॉपरली ऑर्गेनाइज्ड हैं। और सब खर्चों को मिलाकर जो भी टोटल आएगा उसको निकालने के लिए भी यहाँ पर पहले से ही फंक्शन का यूज किया हुआ है। लेकिन ये एक टेम्पलेट है और हमें बस इस डाटा को अपने अकॉर्डिंग चेंज करना है। सेम इसी तरह से हम लोग इस वर्कबुक के अंदर insert option का यूज करके और भी इनबिल्ट टेम्पलेट्स को इंसर्ट कर सकते हैं और फिर इन टेम्पलेट्स का यूज करके बहुत फास्ट और इजीली सेम टाइप के डाटा को मल्टीपल टाइम्स क्रिएट कर सकते हैं। इनबिल्ट टेम्पलेट्स क्या होती हैं और इन टेम्पलेट्स का क्या यूज है, इसके बारे में हम पहले ही डिटेल में सीख चुके हैं। उस वीडियो का लिंक भी मैं आपको ऊपर आई बटन में दे दूंगा, आप लोग उस वीडियो को भी जरूर देखें। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने ये सीखा कि Sheet Tab पे राइट क्लिक करने पर जो ऑप्शंस आते हैं, इन सभी ऑप्शंस में से insert option का क्या use है और यहां पर क्लिक करके हम इस वर्कबुक के अंदर क्या-क्या इंसर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिलीट ऑप्शन के बारे में सीखेंगे जो कि सेकंड नंबर पे है। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कुछ भी पूछना हो तो आप कमेंट करके जरूर पूछें। microsoft excel से रिलेटेड हम आपके लिए और भी वीडियोस लाते रहेंगे। धन्यवाद।